हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के ऑनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले हैं नरेंद्र मोदी जी से संबंधित 20 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आगे चल के आप सभी की परीक्षाओं में जरूर पूछे जाएंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख लीजिएगा, मुश्किल से 10 मिनट की वीडियो होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिए, अपने सभी दोस्तों को, अपने सभी फैमिली ग्रुप, जितने भी ग्रुप्स आपने बना रखे सभी को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो मिलते रहे आगे चल के भी, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों, मैं आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दूंगा, उस पाँच से छः सेकंड में आपको क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना होगा। जैसे पहला क्वेश्चन है, नरेंद्र मोदी भारत के कौन से नंबर के प्रधानमंत्री बने थे? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, जो भी आपको राइट आंसर लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। बिल्कुल सही, क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि चौदहवें नंबर के। Question number two, Narendra Modi Bharat के प्रधानमंत्री कब बने? देखिए दोस्तों, नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री बने थे 26 मई 2014 को, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, और पूरी वीडियो को देखना है भाई, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाऊंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, नरेंद्र मोदी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों 17 सितंबर 1950 को वडनगर गुजरात में। तो राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, नरेंद्र मोदी का पूरा नाम क्या है? तो बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन इसका रहेगा सही आंसर नरेंद्र दामोदर दास मोदी, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री कितने वर्ष तक रहे? तो बिल्कुल सही, इसका सही आंसर हो जाएगा 12 वर्ष। दोस्तों अभी अगर पूछा जाए कि गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है तो विजय रूपानी, और वहाँ के गवर्नर कौन है, ओम प्रकाश कोहली, तो ये भी आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, नरेंद्र मोदी पहली बार गुजरात के सीएम कब बने थे? ये भी कई बार आ सकता है भाई क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2001, यानी कि option B is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सेवन सेवन है, कौन भारत के प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम व्यक्ति है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन जरूर आते हैं एग्जाम में। इसका सही आंसर रहेगा नरेंद्र मोदी। देखिए ये ऐसे प्रधानमंत्री है जो भारत आज़ाद होने के बाद पैदा हुए और अब भारत के प्रधानमंत्री है। अगर जन्म की बात की जाए तो 17 सितंबर, ठीक है, 1950 में इनका जन्म हुआ था नरेंद्र मोदी जी का। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट है, चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया?
तो बिल्कुल सही, आप सही सोच रहे हैं, ये भी आपका सही आंसर नरेंद्र मोदी हो जाएगा। तो option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, मोदी ने 1968 में किससे विवाह किया था? तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका सही आंसर रहेगा जसोदा बेन नरेंद्र भाई मोदी, यानी कि राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, नरेंद्र मोदी के पिताजी का पूरा नाम क्या है? तो नरेंद्र मोदी जी के पिताजी का पूरा नाम है श्री दामोदर दास मूलचंद मोदी, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नरेंद्र मोदी की माँ का पूरा नाम क्या है? ये भी आपको पता होना चाहिए। इसका सही आंसर रहेगा option A Heeraben Modi. Question number twelve दोस्तों, बच्चों के लिए प्रसिद्ध पुस्तक एग्जाम वॉरियर के लेखक कौन है? तो इसका भी सही आंसर रहेगा नरेंद्र मोदी। तो option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कुछ current affair के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं आज की वीडियो में। उड़ीसा के नए मुख्यमंत्री के रूप में कौन शपथ लेंगे, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा Naveen Patnaik, option B is the right answer. Question number fourteen है, हेमा मालिनी किस संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ती है? तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है। एक वीडियो कल मैंने अपलोड की थी भाई 2019 के लोकसभा चुनाव से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस वीडियो में कवर किए थे, वो अभी ट्रेंडिंग कर रही है वीडियो, आप देख सकते हैं टॉप 50 वीडियोस में है वो इंडिया में। तो आप उस, उस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, देख लेना उसको। ठीक है, तो ये लड़ती है मथुरा से, तो option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 100% आने वाला है आगे चल के आपके एग्जाम में। कौन अब तक का सबसे युवा लोकसभा सांसद बन गया है? देखिए चंद्रानी मुर्मू जो है आपकी राइट आंसर हो जाएगा। ये केवल 25 साल की है और ये अभी लोकसभा का चुनाव जीत करके लोकसभा सांसद बन गई हैं। ठीक है, कहाँ की है? उड़ीसा की, याद रखिएगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 है, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में किसने सबसे कम वोटों के अंतर से जीता? यानी कि कौन सबसे कम वोटों के अंतर से जीता? ये है बीपी सरोज। ठीक है, ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये केवल एक सौ इक्यासी वोटों से समथिंग इतने से जीते हैं। तो देख लीजिए आप, इनका जो विनिंग वो है वो बहुत कम वोटों से है, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 17 है, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में किसने सर्वाधिक वोटों के अंतर से जीत दर्ज की है? यानी कि सबसे अधिक वोटों से कौन जीता है?
तो ये है के सी आर पाटिल, यानी कि आपका ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है, के सी आर पाटिल सही आंसर हो जाएगा। और ये जीते हैं दोस्तों समथिंग समथिंग छः लाख वोटों से, ठीक है, छः समथिंग सात लाख, यानी कि छः लाख उनासी हज़ार कुछ वोटों से जीते हैं, तो सात लाख वोटों से जीता, बहुत बड़ी बात है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सत्रहवीं लोकसभा में महिला उम्मीदवारों ने कितनी सीट जीती है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो लोक सत्रहवीं लोकसभा में महिलो महिला उम्मीदवारों ने टोटल यानी कि 78 सीट जीती हैं, तो यानी कि अब की बार जो है ये मैक्सिमम है, ठीक है। आज तक 78 सीटें जीतकर महिला नहीं पहुंची थी संसद में, अब की बार 78 महिला सांसद होगी सांसद में, लोकसभा में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है दोस्तों, नरेंद्र मोदी पहली बार गुजरात के सीएम कब बने थे? ये तो शायद मैंने करा दिया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 2001 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है, लोकसभा चुनाव दो हज़ार अट्ठारह सॉरी दो हज़ार चौदह में कितनी सीट जीतकर मोदी ने अभूतपूर्व सफलता प्राप्त की? 2014 की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। 2014 में देखिए दोस्तों 282 सीट जीती थी और अब की बार कितनी है? 303 सीट। तो देखिए काफ़ी मतलब इन्होंने इम्प्रूव किया है और भी ज़्यादा, यही बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। अब की बार ये तो बहुत ज़्यादा है, मतलब अनब्रेकेबल रिकॉर्ड है ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 21 है, अ, मोदी जी की बात की जा रही है। टाइम पत्रिका ने उन्हें यानी कि मोदी जी को 2013 में किस सूची में शामिल किया? देखिए 2013 में, ठीक है, यहाँ पे मोदी जी को पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया था, सूची में रखा गया था, तो राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है दोस्तों, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है जिन्होंने 23 मई 2019 को सीएम पद से इस्तीफा दिया? तो बताइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है। 23 मई को जैसे ही बीजेपी की जीत हुई तो इन्होंने इस्तीफा दे दिया चंद्रबाबू नायडू ने, तो राइट आंसर आपको ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 23 है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ ग्रहण कब करेंगे? तो ये आपको बताना है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ ग्रहण करेंगे दोस्तों 30 मई को, तो राइट आंसर आपको ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, सभी।